नमस्कार, न्यूज वर्ल्ड इंडिया देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ Kavendra Chauhan. और चलिए बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। आपको बता दें इक्कीस सितंबर को सीएम योगी आदित्यनाथ ग्रेटर नोएडा आएंगे। सीएम योगी आदित्यनाथ इस मौके पर जेवर एयरपोर्ट फिल्म सिटी के कार्यों की समीक्षा करेंगे। इसके साथ ही गुर्जर सम्राट मिहिर भोज की प्रतिमा का अनावरण भी करेंगे। सीएम योगी आदित्यनाथ इक्कीस सितंबर का यह पूरा कार्यक्रम है, जहां पर सीएम योगी आदित्यनाथ प्राधिकरण के अधिकारियों के साथ मीटिंग भी करेंगे। तो इक्कीस सितंबर का ये दौरा, सीएम योगी आदित्यनाथ संगठन के साथ चुनावी तैयारियों पर भी बातचीत करेंगे। इक्कीस सितंबर को ग्रेटर नोएडा पहुंचेंगे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। ये बड़ी खबर इस वक्त मिल रही है। आपको बता दें कि ग्रेटर नोएडा पहुंचेंगे इक्कीस सितंबर को, जहां पर वो जेवर एयरपोर्ट फिल्म सिटी के कार्यों की समीक्षा भी करेंगे। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां गुर्जर सम्राट मिहिर भोज की प्रतिमा का अनावरण भी करेंगे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। इसके साथ ही वो प्राधिकरण के अधिकारियों के साथ मीटिंग करेंगे, जहां पर उनसे बातचीत कर समीक्षा भी करेंगे। संगठन के साथ चुनावी तैयारियों पर भी बातचीत की जाएगी। इक्कीस सितंबर का ये पूरा कार्यक्रम है सीएम योगी आदित्यनाथ का। तो सीएम योगी आदित्यनाथ इक्कीस सितंबर को ग्रेटर नोएडा में मौजूद रहेंगे, जहां वो जेवर एयरपोर्ट फिल्म सिटी के कार्यों की समीक्षा करेंगे। इसके साथ ही संगठन के लोगों से बातचीत करेंगे। गुर्जर सम्राट मिहिर भोज की प्रतिमा का अनावरण भी करेंगे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। तो इस वक्त ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं कि इक्कीस सितंबर को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ग्रेटर नोएडा में होंगे, जहां पर वो संगठन के साथ चुनावी तैयारियों पर बातचीत करेंगे। इसके साथ ही फिल्म सिटी के कार्यों की समीक्षा भी करेंगे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। इक्कीस सितंबर का ये पूरा दौरा है, जहां पर जेवर एयरपोर्ट के कार्यों की भी समीक्षा की जाएगी। इसके साथ ही अधिकारियों के साथ मीटिंग भी ली जाएगी। गुर्जर सम्राट मिहिर भोज की प्रतिमा का अनावरण भी करेंगे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। प्राधिकरण के अधिकारियों के साथ मीटिंग भी की जाएगी। वहीं लखनऊ में आम आदमी पार्टी की ओर से बड़ा ऐलान किया गया है। मनीष सिसोदिया ने कहा है कि यूपी के लोगों को तीन सौ यूनिट तक की फ्री बिजली मिलेगी और सरकार बनने के बाद चौबीस घंटे के अंदर हर आदमी को फ्री बिजली दी जाएगी। डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने ट्वीट कर यह बड़ा ऐलान किया है। साथ ही उन्होंने यह भी दावा किया है कि सरकार बनने के बाद किसानों, नौजवानों और बेरोजगारों की हर समस्या दूर की जाएगी। फिलहाल आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह और नेताओं पर दर्ज हो रहे मुकदमे के बारे में उन्होंने कोई भी टिप्पणी करने से इंकार कर दिया है।
उत्तर प्रदेश में आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी अगले विधानसभा चुनाव के बाद और उसके चौबीस घंटे के अंदर अंदर उत्तर प्रदेश के हर एक घरेलू उपभोक्ता को तीन सौ यूनिट बिजली फ्री कर दी जाएगी। किसानों को खेती के लिए बिजली फ्री कर दी जाएगी। योगी सरकार के महंगे महंगे बिजली के बिल जो लोगों को परेशान कर रहे हैं, लोग सुसाइड करने पर मजबूर हैं, लोग डरे हुए हैं कि सरकार उठा के उन्हें अपराधी घोषित कर देगी, सबके बकाया बिजली के बिल माफ कर दिए जाएंगे और चौबीस घंटे बिजली उपलब्ध कराई जाएगी। ये आम आदमी पार्टी का प्रॉमिस है और आम आदमी पार्टी के बारे में लोग जानते हैं कि दिल्ली में ये करके दिखाया है, उत्तर प्रदेश में किया जा सकता है।
सर, योगी सरकार किसानों को लेकर एक बड़ा सम्मेलन करने जा रहे हैं और दूसरी तरफ टिकैत किसान आंदोलन को लेकर उसका विरोध कर रहे हैं सरकार।
किसानों को सम्मेलन की नहीं, महंगे बिजली बिलों से मुक्ति की जरूरत है। योगी सरकार को बिजली की बिल माफ करने चाहिए, लोगों के बिजली फ्री देनी चाहिए किसानों को।
अपने निर्धारित कार्यक्रम के दौरान हरदोई जनपद के परीक्षा गृह पहुंचे डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य। भारी बारिश के चलते देरी से पहुंच पाए थे डिप्टी सीएम। इस दौरान डिप्टी सीएम मौर्य ने कई परियोजनाओं का लोकार्पण किया और साथ ही एक सौ सात करोड़ की लागत से बनने वाले राम गंगा नदी के पुल का शिलान्यास भी किया है। तो डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य आज हरदोई पहुंचे, जहां पर उन्होंने एक सौ सात करोड़ की लागत से बनने वाले राम गंगा नदी के पुल का शिलान्यास किया है। इसके साथ ही उन्होंने कई परियोजनाओं का लोकार्पण भी किया है। कुछ वजहों से वो देरी से पहुंच सके थे। आपको बता दें कि डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का हरदोई का ये दौरा, जहां पर वो परीक्षा गृह पहुंचे थे। आपको बता दें कि भारी बारिश के चलते डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य कुछ देरी से पहुंच सके हैं। वहीं मुख्यमंत्री के दौरे से पहले पुलिस प्रशासन अलर्ट मोड पर आ गई है। पूरा मामला अमरोहा का है, जहां मुख्यमंत्री के दौरे से पहले डी एम और एस पी ने पुलिस लाइन की खाली पड़ी जमीन का निरीक्षण किया और मैदान की जल्द सफाई कराकर उपयुक्त स्थान पर हेलीपैड बनाने के दिशा निर्देश जारी किए हैं। तो आपको बता दें कि अमरोहा में मुख्यमंत्री का दौरा होना है, जिसको लेकर प्रशासन अलर्ट मोड पर आ गया है। और ये तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से जमीन को खाली पड़ा कराया गया है। इसके साथ ही वहां का निरीक्षण जो है वो आला अधिकारियों के द्वारा किया गया है। यहीं पर हेलीकॉप्टर मुख्यमंत्री का आकर उतरेगा, जिसको लेकर आज साफ सफाई करी कराई गई है। इसके साथ ही जो जगह थी उसको खाली कराया गया है और डी एम ने खुद जमीन का निरीक्षण किया है। तो तस्वीरों में आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री का दौरा होना है अमरोहा में, जिसको लेकर आला अधिकारी अब एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं। और ये आप तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरीके से जमीन को खाली करवाया गया और वहां पर साफ सफाई की व्यवस्था भी आला अधिकारियों के द्वारा देखी गई है।
लगातार हो रही भीषण बारिश के चलते जिलाधिकारी लखनऊ अभिषेक प्रकाश ने निर्देश जारी किए हैं, जिसमें पंद्रह सितंबर की रात से हो रही लगातार भारी बारिश को देखते हुए जिलाधिकारी ने अलर्ट मोड जारी करते हुए निर्देश दिए हैं। साथ ही लोगों से अपील की गई है कि जरूरत पड़ने पर ही घरों से निकलें और भीड़ भाड़ वाले, ट्रैफिक जाम वाले क्षेत्रों में जाने से बचें। खुले बिजली के तार खंभों से बचकर रहें और कोई भी अन्य समस्या होने पर जारी किए गए हेल्पलाइन नंबरों पर संपर्क करें। तो भारी बारिश के चलते अलर्ट जारी कर दिया गया है। आपको बता दें जिला अधिकारी ने अलर्ट जारी करते हुए दिशा निर्देश भी दिए हैं। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि कोई भी बड़ी समस्या होने पर, कोई भी इमरजेंसी होने पर आप दिए गए हेल्पलाइन नंबरों पर बात कर सकते हैं। तो आपको जानकारी दे रहे हैं कि लगातार हो रही भीषण बारिश के चलते जिलाधिकारी लखनऊ अभिषेक प्रकाश ने निर्देश जारी कर दिए हैं। उन्होंने कहा है कि लखनऊ में पंद्रह सितंबर की रात से हो रही भारी बारिश को देखते हुए अलर्ट जारी किया गया है और उन्होंने अपील की है कि जरूरत पड़ने पर ही घरों से बाहर निकलें, इससे पहले बाहर ना निकलें और अगर जरूरत पड़ेगी, कोई समस्या होती है तो इसके लिए हेल्पलाइन नंबर भी जारी किए गए हैं। पश्चिम बंगाल के चक्रवात तूफान का असर उत्तर प्रदेश में दिख रहा है। यूपी के चालीस जिलों में अठारह घंटे से लगातार बारिश ने लोगों की समस्याएं बढ़ा दी हैं। तो वहीं बारिश के चलते इन जिलों में कई लोगों की मौत भी हो गई है। तो वहीं कई जगहों से ऐसी खबरें भी आई हैं जहां घर के मकान गिरने से कहीं लोगों की मौत हुई है तो कहीं लोग घायल हुए हैं। ये तीन तस्वीरें आप देख सकते हैं, एक लखनऊ से है, एक अमेठी से है, एक हरदोई से है। तीनों ही जगह बारिश का कहर देखने को मिल रहा है। दो दिनों से हो रही लगातार बारिश के कारण जनजीवन अस्त व्यस्त नजर आ रहा है। तीनों ही तस्वीरों में आप देख सकते हैं, एक लखनऊ से, अमेठी से और हरदोई से, जहां भारी बारिश का प्रकोप देखने को मिल रहा है, जिसके चलते जनजीवन अस्त व्यस्त है। आपको बता दें कि घरों के अंदर तक पानी घुस चुका है, सड़कों पर पानी भरा भर करके बह रहा है, जिससे आने जाने में भी काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। दो दिनों से लगातार बारिश के चलते यह असर देखने को मिल रहा है। तो चक्रवात तूफान ने भी लोगों की समस्याओं को बढ़ा दिया है। दो दिन से लगातार बारिश हो रही है, जिसके चलते सड़कों पर पानी भर गया है, जिसके चलते लोगों के घरों में पानी भर गया है, जिसके चलते दफ्तरों के अंदर तक पानी पहुंच चुका है। तो यूपी की ये तीन जिलों की तस्वीरें हैं, लखनऊ, अमेठी, हरदोई। लगातार हम आपको दिखा रहे हैं तीन जिलों की तस्वीरें, लखनऊ, अमेठी और हरि, हर, हरदोई की तस्वीरें हैं, जहां पर घरों में, दफ्तरों में और इसके साथ ही साथ सड़कों पर पानी भर गया है, जिसके चलते लोगों को आने जाने में, दफ्तर पहुंचने में, घर जाने में बाकी अन्य समस्याओं का भी सामना करना पड़ रहा है। मथुरा राष्ट्रीय लोकदल छात्र सभा यूपी के द्वारा केआर डिग्री कॉलेज के सामने छात्रों ने विरोध प्रदर्शन किया, जहां छात्रों ने कॉलेज के प्रधानाचार्य को ज्ञापन सौंपा है। छात्र सभा के अध्यक्ष विश्वेंद्र चौधरी का कहना था कि कई छात्रों की छात्रवृत्ति नहीं आ रही है, जिससे उन्हें परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। कॉलेज के द्वारा छात्रवृत्ति फॉर्म को ऊपर नहीं भेजा गया, जिससे कि यह दिक्कत उत्पन्न हुई है। इसमें पूरी लापरवाही कॉलेज प्रशासन की है, जिसे लेकर छात्रों ने प्रदर्शन करते हुए प्रधानाचार्य को ज्ञापन सौंपा है।
आज राष्ट्रीय छात्र लोकदल के नेतृत्व में के are dairy college में हम लोगों ने प्राचार्य महोदय के ज्ञापन सौंप सौंप रहे हैं। समस्या ये है कि कुछ छात्रों की छात्रवृत्ति आ चुकी है, कुछ लोगों की छात्रों की अभी तक छात्रवृत्ति नहीं आई है। उसके संदर्भ में आज हम लोगों ने ज्ञापन दिया है और हमने मांग की है कि उन सभी छात्रों की छात्रवृत्ति दी जाए, क्योंकि छात्र बहुत ज़्यादा परेशान हैं। अगर छात्रवृत्ति समय पर नहीं आती है उनकी, तो राष्ट्रीय छात्र लोकदल सड़कों पर आकर के आंदोलन करेगा।
छात्रवृत्ति नहीं आने से क्या क्या कठिनाइयाँ हो रही हैं उनको? कितने छात्र हैं ऐसे जिनकी नहीं आ रही है?
नहीं ऐसा, हाँ, बहुत कॉलेज में क्लास में एक ही क्लास में समथिंग फिफ्टी परसेंट बच्चे जिनकी छात्रवृत्ति नहीं आई है और उनके इसी कॉलेज की वजह से यहाँ जो बाबू हैं उन्होंने गड़बड़ की हुई है, उन्होंने फॉर्म जो है ऊपर अप्लाई नहीं किए हैं। और कठिनाइयाँ ये हैं कि बहुत बच्चे बहुत गरीब घर से हैं जो कि अपने छात्रवृत्ति से ही यहाँ की फीस जमा करते हैं।
वहीं अलीगढ़ की कोतवाली बन्ना देवी इलाके में एक महिला अपने स्पेशल चाइल्ड के एडमिशन के लिए जिला प्रशासन से गुहार लगा रही है। बता दें कि भीमानगर कॉलोनी में बने एकेडमी पब्लिक स्कूल ने एक ऐसे मासूम बच्चे का स्कूल में एडमिशन लेने से इनकार कर दिया जो मासूम बच्चा पहले से मस्तिष्क से कमजोर सी पी चाइल्ड है और ठीक से खड़ा भी नहीं हो पाता है। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक के कार्यालय के गेट पर सुरक्षा में तैनात महिला पुलिसकर्मी ने अपने बच्चे के एडमिशन को लेकर स्कूल प्रबंधक कमेटी के ऊपर सवालिया निशान खड़े किए हैं। तो वहीं महिला पुलिसकर्मी महिला की जिला प्रशासन से मांग की उसके सी पी चाइल्ड बच्चे का एडमिशन की व्यवस्था किसी भी स्कूल में कराई जाए, उसका बेटा भी और बच्चों की तरह स्कूल जा सके। तो अलीगढ़ का ये पूरा मामला है जहां पर स्पेशली एबल्ड चाइल्ड जिसको स्कूल ने एडमिशन लेने से जिसे इनकार कर दिया था, जिसके बाद अब महिला पुलिसकर्मी ने बेटे का एडमिशन कराने की जिला प्रशासन से गुहार लगाई है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं यही वो मासूम बच्चा है जिसको स्कूल ने एडमिशन लेने से इनकार कर दिया था, जिसके बाद महिला पुलिसकर्मी ने बेटे के एडमिशन के लिए अब गुहार लगाई है।
सर हमारी ड्यूटी तो यहीं पर ही है, पुलिस ऑफिस गेट पर। मैं अपने बच्चे का एडमिशन कराने के लिए गई थी स्कूल में, उसने मुझे कई चक्कर लगवा दिए। अकाडमी अकाडमी स्कूल है भीमा नगर कॉलोनी में, हमारे घर के पास में ही है। तो मेरा बच्चा जो है वो सी पी चाइल्ड है। तो उसकी मैंने सोचा था कि चलो घर के पास में एडमिशन हो जाएगा तो बच्चे की थोड़ी देखभाल भी हो जाएगी और अपने स्कूल भी थोड़ी नॉलेज में भी आएगा, बच्चा को थोड़ा सा बच्चों के साथ बैठेगा तो उसमें कुछ इम्प्रूवमेंट भी आएगा माइंडली। तो दो तीन पाँच छः बार बुलाया, मैं गई भी और फिर मुझसे ये कहा कि मतलब ठीक है, हम अपने बच, तुम्हारे बच्चे को बैठालते हैं और उसके बाद हम एडमिशन करेंगे। हमने अपने बच्चे को बैठाला भी, फिर उसके बाद बोले कि इसका एक एफिडेविट बनेगा।
जहां एक तरफ योगी सरकार महिलाओं की सुरक्षा के लिए लाख वादे करती हो, वहीं दूसरी तरफ उसी सरकार के नुमाइंदे महिलाओं के साथ मारपीट करते हुए नजर आ रहे हैं। आगरा का एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें जिलाधिकारी के ड्राइवर मुकेश कुमार और उनकी पत्नी के द्वारा बहू के साथ मारपीट और नशीली दवाइयां देते हुए वो लोग नजर आ रहे हैं। वीडियो में साफ देखा जा रहा है कि ड्राइवर और उसकी पत्नी बहू के साथ मारपीट कर रहे हैं और नशीली दवाइयां खिलाकर दहेज की मांग कर रहे हैं। अब देखना होगा कि योगी सरकार ऐसे लोगों के खिलाफ क्या एक्शन लेती है। तो आगरा का यह पूरा मामला है, जहां पर प्रशासन के ही लोग कानूनों को अपने हाथ में लेते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि जिलाधिकारी के ड्राइवर का यह पूरा मामला है। देश भर में बच्चों को माध्यान्ह भोजन उपलब्ध कराने वाली संस्था अक्षय पात्र फाउंडेशन ने गुरुवार को मथुरा जनपद के ग्राम आजनौख में तीसरे रसोई घर का भूमि पूजन किया है। श्रीधाम बरसाना से पांच किलोमीटर दूरी पर छाता मार्ग में बनने वाले सामुदायिक रसोई घर से चालीस गांवों के लगभग तिरसठ विश्वविद्यालयों में पांच हजार बच्चों तक तिरसठ विद्यालयों में से पांच हजार बच्चों तक गर्मा गर्म भोजन पहुंचाने का काम किया जाएगा। कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे यूपी सरकार के डेयरी विकास मंत्री श्री लक्ष्मी नारायण चौधरी ने कहा कि अक्षय पात्र की सेवा कार्य हमारे जनपद में अद्वितीय है।
ही दिन से मेरे द्वारा भी ये बात कही गई थी और स्वामी जी ने अक्षय पात्र का यहाँ जो कार्य प्रारंभ हुआ है, आज इसका शिलान्यास हुआ है। लगभग छः से आठ महीने में बनके ये तैयार हो जाएगा। इसमें लगभग लगभग पाँच करोड़ की कीमत से ये तैयार होगा। एक कम्युनिटी सेंटर भी होगा। ये अक्षय पात्र के द्वारा मेरे क्षेत्र में छत्तीस गांवों में साठ विद्यालयों में लगभग लगभग साठ विद्यालयों में हजारों छात्रों को स्वस्थ स्वास्थ्य के लिए एक ताज़ा भोजन मिलेगा, अच्छा भोजन मिलेगा। एक कम्युनिटी सेंटर भी यहाँ बनेगा।
आज अक्षय पात्र का एक और पहल शुरू हुआ है। यह है कि हमारा कम्युनिटी समुदाय किचन, कम्युनिटी किचन जो है, जहाँ पर हम छोटे छोटे लगभग पाँच हज़ार बच्चों का एक किचन बनाएं किचन बनाएंगे। हमारा अभी अब तक तो हमारा एक लाख और ऐसे बड़ा बड़ा किचन्स था। हम एक और पहल शुरू कर रहे हैं कि छोटे छोटे किचन जहाँ पर पाँच हज़ार बच्चे, छः हज़ार बच्चे के लिए किचन हो और उस समुदाय में जहाँ पर हम सेवा कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, उन लोगों से जुटे और उनकी उनकी जो लोकल नीड्स है उसकी तरफ से हम सेवा करें।
वहीं खेलों की दुनिया से आ रही इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बता दें, विराट कोहली ने टी ट्वेंटी फॉर्मेट से कप्तानी छोड़ने का ऐलान कर दिया। आपको बता दें कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद कप्तानी छोड़ेंगे विराट कोहली। ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद कप्तानी छोड़ने का फैसला किया है विराट कोहली ने। विराट कोहली का कप्तानी छोड़ने का ऐलान किया है उन्होंने। इसके साथ ही उन्होंने ये पूरी जानकारी ट्वीट कर दी है। उन्होंने कहा है कि बल्लेबाजी पर फोकस करना इस वक्त उनके लिए ज्यादा जरूरी है। इसके साथ ही विराट कोहली ने ट्वीट कर यह जानकारी भी दी है कि उन्होंने इसकी जानकारी रवि शास्त्री को दे दी है, ये जानकारी उन्होंने रोहित शर्मा को भी दे दी है। इसके साथ ही बी सी सी आई चीफ को भी उन्होंने पूरी जानकारी दे दी है। तो टी ट्वेंटी की कप्तानी छोड़ने का ऐलान कर दिया है विराट कोहली ने। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको दे रहे हैं, जहां पर विराट कोहली का कप्तानी छोड़ने का ऐलान किया है उन्होंने। आपको बता दें कि वनडे के कप्तान वो पहले की तरह बने रहेंगे, टेस्ट के कप्तान भी वो पहले की तरह बने रहेंगे, लेकिन अब वो टी ट्वेंटी में कप्तानी करते हुए नजर नहीं आएंगे। तो इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कि जो खेल की दुनिया से आ रही है, विराट कोहली ने कप्तानी छोड़ने का ऐलान कर दिया है। विराट कोहली ने ट्वीट कर यह ऐलान किया है, जहां पर उन्होंने जानकारी देते हुए बताया है कि अब वो बल्लेबाजी पर ज्यादा फोकस करना चाहते हैं और बल्लेबाजी पर फोकस करने के लिए अब वो टी ट्वेंटी की कप्तानी से विश्राम विराम लेना चाहते हैं। तो इस वक्त की सबसे बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं, विराट कोहली ने टी ट्वेंटी फॉर्मेट से अब कप्तानी छोड़ने का ऐलान कर दिया है। हालांकि वो पहले की तरह टेस्ट फॉर्मेट में कप्तान बने रहेंगे, पहले की तरह वो वनडे फॉर्मेट में कप्तान बने रहेंगे, लेकिन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद वो टी ट्वेंटी फॉर्मेट से कप्तानी छोड़ देंगे। तो ये बड़ी जानकारी निकलकर सामने आ रही है, जहां पर विराट कोहली ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद कप्तानी छोड़ने का ऐलान कर दिया है। इसके साथ ही उन्होंने जानकारी दी है कि उन्होंने रोहित शर्मा और इसके साथ ही हेड कोच रवि शास्त्री के साथ बातचीत के बाद ये पूरा निर्णय लिया है और उन्होंने बी सी सी आई चीफ जय शाह को पूरी जानकारी दे दी है। तो इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, कोहली ने ट्वीट कर जानकारी दी है कि वो टी ट्वेंटी फॉर्मेट से कप्तानी छोड़ रहे हैं। आपको बता दें कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद वो कप्तानी छोड़ देंगे। उन्होंने इसके पीछे तर्क दिया है कि वो अपनी बल्लेबाजी पर ज्यादा फोकस करना चाहते हैं। बीते काफी समय से फॉर्म को लेकर जूझ रहे थे विराट कोहली, जिसके बाद से लगातार कयास लगाए जा रहे थे कि उनको अपनी बैटिंग पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए। तो ऐसे में लोगों के अलग अलग कमेंट्स थे, अलग अलग रवैये थे, अलग अलग प्रतिक्रियाएं आ रही थी, जिसके बाद अब विराट कोहली ने सीधे साफ कर दिया है कि वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद टी ट्वेंटी फॉर्मेट से कप्तानी छोड़ देंगे। हालांकि वो टेस्ट टीम में कप्तान बने रहेंगे, ओ डी आई टीम में कप्तान बने रहेंगे, लेकिन टी ट्वेंटी फॉर्मेट से वो अब कप्तानी छोड़ रहे हैं। तो ये बड़ी जानकारी उन्होंने दी है, ट्वीट करके जानकारी दी गई है। इसके साथ ही उन्होंने साफ किया है कि बी सी सी आई चीफ को उन्होंने पूरी जानकारी दे दी है और ये निर्णय जो पूरा लिया है उन्होंने वो रोहित शर्मा और इसके साथ ही हेड कोच रवि शास्त्री के साथ बातचीत के बाद लिया है। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे थे कि विराट कोहली ने कप्तानी छोड़ने का ऐलान कर दिया है। वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद टी ट्वेंटी फॉर्मेट से अब अपने आप को दूर रखना चाहते हैं कप्तानी से, अब वो कप्तानी करते हुए नजर नहीं आएंगे। तो विराट कोहली ने टी ट्वेंटी विश्व कप के बाद टी ट्वेंटी फॉर्मेट से कप्तानी छोड़ने का ऐलान किया है। उन्होंने साफ किया है कि कोच रवि शास्त्री और रोहित शर्मा से उन्होंने सलाह ली थी, जिसके बाद उन्होंने ये बड़ा फैसला लिया है। वहीं आगरा पुलिस लगातार चोरों बदमाशों पर शिकंजा बनाए हुए है, जिसके चलते पुलिस ने एक चोर को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने बताया कि चोर सोने चांदी के आभूषण और मोबाइल की चोरी करके बेचता था, जिसे पुलिस ने अब पकड़ लिया है। पुलिस ने चोर से पूछताछ की तो एक और युवक का नाम सामने आया है, जिसकी तलाश में पुलिस जुट गई है।
थाना क्षेत्र मलपुरा में एक चोर को पकड़ा गया है, जिसका नाम है धर्मेंद्र उर्फ अय्या उर्फ छोटू पुत्र चंद्रभान, निवासी नगला भगत धनौली, थाना मलपुरा का रहने वाला है। इसके साथ में एक और साथी है पारस, वो भी धनौली का रहने वाला है। पारस अभी गिरफ्तार नहीं हुआ है, ये भागा हुआ है। जो हमने इससे बरामद किए हैं वो दस हजार रुपये बरामद हुए हैं। इसके अलावा बारह मोबाइल बरामद हुए हैं और साथ के साथ दो जोड़ी पायल हुए हैं और एक आर सी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट एक बरामद हुआ है। आ, कुल तीन मुकदमे जो रिसेंट में हमारे थाना क्षेत्र मलपुरा में लिखे गए हैं वो इसने कबूला है, इसने वेरीफाई किया है कि तीन तीनों जो चोरियां हैं इसने खुद की हैं।
बहराइच में लगातार कुछ हफ्तों से हत्याओं का सिलसिला जारी है। जिले में बढ़े अपराधों ने पुलिस तंत्र की धज्जियां उड़ा दी है। अभी हाल ही में दो दिनों में हुई चार हत्याओं का खुलासा पुलिस कर ही नहीं पाई थी कि फिर एक बच्चे की हत्या का प्रयास कर अपराधियों ने पुलिस को बड़ी चुनौती दी है। बताया जा रहा है कि बॉन्डी इलाके में सात साल का एक बच्चा अपने खेत में गया हुआ था, जहां उसका गला रेत कर हत्या का प्रयास किया गया। बच्चे की चीख पुकार सुन हत्यारा फरार हो गया, जिसके बाद लोगों की मदद से बच्चे को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया, जहां उसकी हालत नाजुक बनी हुई है।
बस्ती में नौवीं के छात्रा की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत होने से पूरे परिवार में हड़कंप मच गया है। बता दें कि छात्रा की विद्यालय के छत से गिरकर मौत हुई। आनन फानन में विद्यालय प्रबंधन बच्ची को लेकर अस्पताल पहुंचे, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। सूचना पर पहुंची पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। महाराजगंज जिले के निचलौल थाना क्षेत्र के खुनहौली गांव में मिट्टी हटाने को लेकर दो पड़ोसियों के बीच विवाद और विवाद हो गया और विवाद इतना बढ़ गया कि बात मारपीट तक आ गई। दो महिलाओं के बीच हुई मारपीट में एक महिला के सर पर चोट लगने से महिला की मौत हो गई। सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस मामले की जांच में जुट गई है।
आज सुबह जिस समय बारिश हो रही थी, निचलौल थाने के खुनौली गांव में दो पड़ोसियों में आपस में मिट्टी हटाने को लेकर विवाद हुआ। इसमें दो महिलाओं के आपस में झगड़ा हुआ। एक महिला के सर में ईंट लगने से चोट आई है, जिससे अस्पताल ले जाते समय उसकी मृत्यु हो गई है। इसमें सुसंगत धाराओं में एफ I R पंजीकृत की जा रही है और तीन लोगों को नामित किया गया है, उनकी गिरफ्तारी के लिए दबिश दी जा रही है।
गोमती नदी किनारे स्थित शमशान घाट पर नम आंखों से शहीद जवान दिनेश कसौधन को अंतिम विदाई दी गई। बता दें कि जवान सोमवार को ड्यूटी के दौरान करंट लगने से उसकी मौत हो गई थी। तो वहीं डी एम अमेठी ने सी एम की ओर से दिए गए पचास लाख रुपए का चेक शहीद की मां को सौंपा। जवान अमेठी के दुर्गापुर का रहने वाला था, जिसका आज अंतिम संस्कार किया गया है। फर्रुखाबाद के कायमगंज में खेत से चारा काटने को लेकर हुए विवाद में कुछ लोगों ने दंपति पर हमला कर दिया, जिसके बाद महिला की ईंट से कुचलकर हत्या कर दी गई और पति को अधमरी हालत में छोड़कर हमलावर फरार हो गए, जिसके बाद गंभीर हालत में शख्स को अस्पताल में भर्ती कराया गया। इधर पुलिस ने हमलावरों की तलाश शुरू कर दी है। कानपुर देहात में चोरों के हौसले इस कदर बढ़े हुए हैं कि उनके लिए पुलिस शायद कोई मायने नहीं रखती। ताजा मामला सी लहरा गांव का, जहां चोरों ने एक सरकारी स्कूल के प्रिंसिपल के घर को निशाना बनाया। पहले घर की रेकी की गई और फिर चोरी की घटना को अंजाम दिया गया। इस दौरान घर में रखे डबल बैरल बंदूक और लाखों की नकदी जेवर को वो लेकर फरार हो गए। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है।
हमारे घर में अभी तक जितना हमने देखा है, निरीक्षण किया है, उस हिसाब से हमारे बंदूक गई है, डी बी वी एल बंदूक की लाइसेंस की कॉपी गई है, जेवर गया है और हो सकता है कुछ डॉक्यूमेंट भी गए, अभी हमने देखा नहीं है, वो देखने के बाद पता चलेगा कि क्या क्या गया है।
अच्छा, मैक्सिमम ज्वेलरी कितने की होगी और कितना आइटम अभी तक आपके?
लगभग दस से बारह लाख रुपए की ज्वेलरी गई होगी, क्योंकि इसमें हमारे मिसेज का ज्वेलरी थी, हमारी माताजी की ज्वेलरी थी, हमारी दो बुआ हैं उनकी ज्वेलरी थी।
अच्छा, आप लोग कहाँ थे इस समय?
मैं फतेहपुर डिस्ट्रिक्ट में शिक्षक पद पर कार्यरत हूँ, तो मैं अपनी ड्यूटी पे था और मैं हर शनिवार को घर पे आता था।
ये पहले एक हमारे ऊपर डकैती पड़ी थी तिरानवे में, मार्च तिरानवे में डकैती पड़ी, सोलह सत्रह की रात थी। उस समय हमारे पिताजी का मर्डर भी हो गया था। उसके हम तीन सौ छियानवे के वादी हैं और मुकदमा चला, बदमाश कुछ पकड़े गए। एक बदमाश घायल हुआ था यहाँ डकैती में, उसको यहाँ गोली लगी हुई थी, वो भी पकड़ा गया था, डेरापुर पुलिस ने पकड़ा था। बाद में वो जेल भी चला गया, फिर फरार अरार हो गया था, ढाई साल बाद उसकी ज़मानत हुई थी। बाद में फिर पता नहीं वो मारे गए क्या है, कुल मिला के मुकदमा चला तो मुकदमा फिर छूट छाट गया। और इसके बाद ये दूसरी घटना हो गई हमारे साथ बड़ी।
तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ। धन्यवाद।